Audio Jungle.
Good evening. Latest update ये है कि परिवहन निगम प्रबंधन ने रोडवेज का 20 प्रतिशत अधिभार माफ़ कर दिया है और इससे किराए में कमी आएगी, यात्रियों को यात्रा करने में सुविधा होगी। तो आइए जानते हैं पूरी खबर विस्तार से, लेकिन इससे पहले कि वीडियो शुरू करें, आप मेरे चैनल के साथ जुड़ जाइए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि इसी तरह की लगातार लेटेस्ट अपडेट्स आपको मिलती रहें, नई नई जानकारियाँ आपको मिलती रहें। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो लेटेस्ट अपडेट ये है कि उत्तराखंड में बसों का संचालन शुरू करने के साथ ही साथ परिवहन निगम प्रबंधन ने यात्री किराए में 20 प्रतिशत अधिभार को समाप्त करने की घोषणा की है। इस फैसले से अब यात्रियों को दोगुने किराए की जगह मात्र 66.7 परसेंट बढ़ा हुआ किराया देना होगा। यानी कि सौ रुपये किराया अगर था तो एक सौ सड़सठ रुपया किराया देना पड़ेगा। मैदानी इलाकों में रोडवेज बसों के संचालन की स्थिति में यात्रियों से एक रुपया छब्बीस पैसे प्रति किलोमीटर की दर से किराया वसूला किया जा रहा था, जो कि दोगुना कर दिया गया था। लेकिन अब यात्रियों को दो रुपये दस पैसे प्रति किलोमीटर की दर से किराए का भुगतान करना होगा। और आइए जान लेते हैं कि पर्वतीय इलाके में कितना किराया देना होगा। आगे बढ़ने से पहले मैं एक बात आपसे शेयर करना चाहता हूँ। अगर आपकी रुचि ज्योतिष में है, एस्ट्रोलॉजी में है, आप ये जानना चाहते हैं कि आपका भविष्य कैसा होगा, आने वाला कल कैसा होगा, तो आप मेरे चैनल भविष्य दर्शन को सब्सक्राइब कर लीजिए। लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, वहाँ से आपको जानकारी मिल जाएगी। और साथ ही साथ अगर आप हाई स्कूल इंटर पास हैं, आपने अप्रेंटिसशिप कर रखी है और आपको जॉब की तलाश है, तो उसके लिए आप Exam news.com पर जाइए, वहाँ से आपको जॉब्स की जानकारी मिल जाएगी। तो आइए बात कर लेते हैं कि अब पर्वतीय इलाके में कितना किराया पड़ेगा। पर्वतीय इलाके की बात करें तो पर्वतीय इलाकों में अब यात्रियों को तीन पॉइंट अठहत्तर रुपये की जगह तीन रुपये दस पैसे प्रति किलोमीटर की दर से किराया देना होगा। और आने वाले समय में अगर यात्रियों की संख्या में तेज़ी से इजाफा होता है तो और राहत देते हुए किराए में और भी कमी की जा सकती है। तो ये था लेटेस्ट अपडेट, नवीनतम जानकारी। वीडियो अच्छा लगे तो इसे लाइक कर दीजिएगा और ज़्यादा से ज़्यादा इसको शेयर कर दीजिएगा ताकि सभी को इसकी जानकारी मिल जाए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। ओके।